Hello guys, welcome back to our channel. तो कैसे हैं आप सभी? होप आप सब अच्छे होंगे, आपके घर परिवार में सब बढ़िया होगा। तो आज मैं आप लोगों को मतलब कुछ अलग सा दिखाऊंगी। जैसे आप लोग न्यूली न्यूली मैरिड है, आप लोग की नई नई शादी हुई है, तो मैं आज पूरा red colour का कॉम्बिनेशन लेके आऊँगी। साड़ी पूरी रेड है, ब्लाउज भी आप लोग देखो रेड है, और ये विदाउट स्लीव्स है। मैंने अभी स्टिच कराया था अपने भाई की शादी के लिए। तो आज मैं ये वाली साड़ी पूरी इसका लुक क्रिएट करूँगी। ये भी लो वेस्ट पे ही जाएगी। तो चलो देरी ना करते वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बहुत सारे कमेंट्स करें। तो चलो देरी ना करते वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बाय the way मेरी ये स्पार्कल वाली हील्स हैं, मैं इनके साथ आज आ, कल जो मैंने की थी वो दूसरी वाली थी, ये दूसरी है। तो इनके साथ मैं आज अपनी रेड साड़ी का जो है वो लुक पूरा कंप्लीट करूँगी। तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को।
सो गाइस, जो मेरी साड़ी का फैब्रिक है, मेरी साड़ी का फैब्रिक प्योर सिल्क है और आज मैं आप लोगों को यही साड़ी स्टाइल करना दिखाऊंगी। बाय the way बहुत सारी कमेंट्स आएगी, अगर न्यूली मतलब कोई न्यूली मैरिड के पास मेरी वीडियो चली गई तो बोलेंगे कि न्यूली मैरिड विदाउट स्लीव्स नहीं पहनती है। यार हाँ नहीं पहनती है, बट एक चीज़ बताऊँ मैं आप लोग को, हर कोई ऐसा नहीं होता है। बहुत से होते हैं कि भाई पहनाते हैं, जैसे मैं हूँ भाई, मुझे मेरे ससुराल में मैं कुछ भी पहनूँ मुझे किसी चीज़ के लिए मना नहीं की जाती है। बट हाँ ये है कि भाई नए नए हैं तो नहीं भाई, मेरे पास यही ब्लाउज़ थी, मतलब यही red colour की साड़ी है, एक दो और यार वो बहुत मतलब बहुत ज़्यादा गहराई में रखी हुई है, ठीक है। तो उस चीज़ को आप लोग इतना माइंड मत करना, क्योंकि मैंने भी वीडियोस देखी है, मुझे कमेंट्स पढ़ने की एक आदत सी है सबकी। तो मैंने वहाँ पे भी कमेंट्स देखी है कि हमारे यहाँ पे न्यूली मैरिड ऐसे नहीं करती वैसे नहीं करती, तो इस चीज़ को लेके आप लोग ज़्यादा वो मत करना, ठीक है। सो गाइज़ आपको पूरा एक राउंड लेने के बाद आपको अपना पल्लू सेट करना है, आप, आपको देखना है कि आपको पल्लू कितना रखना है। तो अभी हम बनाएंगे प्लेट्स, और मैं प्लेट्स बनाऊंगी, चौड़ी चौड़ी प्लेट्स बनाऊंगी, क्योंकि प्लेट्स जो होती है वो हमेशा साड़ी के अकॉर्डिंग बनाई जाती है। आपकी जो बहुत हल्के कपड़े की साड़ी होती है, जैसे चुन्नी, जैसे एक शिफॉन का कपड़ा हुआ और नेट का कपड़ा हुआ, तो उनको आपको मतलब थोड़ी पास पास छोटी छोटी प्लेट्स बनानी चाहिए। क्योंकि क्या होता है ना कि जब आप प्लेट्स बनाते हो तो वो प्लेट्स फूलती नहीं है, वो अपने सेट पे सीक्वेंस में सेट रहती है। बट जो ये साड़ी है, जैसे एक हुई मतलब बनारसी साड़ी हुई, सिल्क की साड़ी हुई, और एक जो जॉर्जेट नहीं सॉरी मतलब एक और होता है ना कपड़ा, ऑर्गेन्जा, हाँ ऑर्गेन्जा की साड़ी हुई, तो इन सब की जो हम प्लेट्स बनाते हैं ना वो थोड़ा सा क्या होता है कि वो मतलब फैल जाती है, थोड़ी उठी उठी रहती है, तो उन्हें सेट करना पड़ता है, ठीक है गाइस। तो अभी मैं अपनी प्लेट्स को सेट करूँगी, और जो फर्स्ट वाला है मैं इसे हमेशा निकाल के रखती हूँ आगे की तरफ, क्योंकि मुझे पता रहता है कि जब हम सेफ्टी पिन लगाते हैं ना तो ये पूरा मतलब क्या होता है कि सेफ्टी पिन लगाने के बाद थोड़ा सा खिंच जाता है कपड़ा। तो अभी मैं अपना पल्लू देख रही हूँ और मेरा पल्लू छोटा रह गया यार, तो इसलिए मुझे अभी अपनी दो प्लेट्स खोलनी पड़ेंगी।
आप लोग भी अगर कभी साड़ी मतलब वेयर करते हैं और आप लोग पल्लू पहले ही देख लेते हो तो यार एक बार प्लेट्स बनाने के साथ साथ ही पल्लू देख लिया करें, क्योंकि बहुत बार रैंडमली हो जाता है। आपके साथ भी होता होगा, आपकी मम्मियों के साथ भी हो जाता होगा कि पल्लू छोटा रह जाता होगा और जिन लोगों को सर पे रखना रहता है यार उनको तो थोड़ा बड़ा ही पल्लू चाहिए, ठीक है। तो बाय the way मैं भी सर पे रखूँगी यार, ऐसी बात नहीं है, इसलिए मैंने पल्लू बड़ा किया है, ठीक है। तो सेफ्टी पिन की हेल्प से अभी मैं अपनी प्लेट्स को अच्छे से सिक्योर कर लूँगी। यार सेफ्टी पिन के साथ तो ऐसा हो रहा, पता नहीं क्या ही हो गया, मेरा मुँह देखो मैं कैसा मुँह बना रही हूँ, ठीक है। तो सेफ्टी पिन की हेल्प से अच्छे से सिक्योर करके और आपको अपनी प्लेट्स को अंदर की तरफ टग इन कर लेना है बहुत सिक्योरली। आप लोग ध्यान रखना कि जो आपकी प्लेट्स है वो अंदर की तरफ मुड़े ना, मतलब अच्छे से प्रॉपर फ्लैट उन्हें अंदर की तरफ टग इन करें, ठीक है। सो गाइज़ अभी हम बनाएंगे अपनी प्लेट्स, ऊपर के प्लेट्स बनाऊंगी। मैंने जब फर्स्ट टाइम ये साड़ी पहनी थी यार तो मैंने फ्री पल्लू किया था भाई के उसमें, बट आज मेरे को प्लेट्स बनानी है। अभी आप लोग देखना इसकी प्लेट्स बनेगी तो छोटी छोटी, ठीक है। तो प्लेट्स तो छोटी छोटी बनेगी। अभी आप लोग देखो कि मैं बहुत छोटी छोटी प्लेट्स बनाऊंगी, लेकिन छोटी छोटी प्लेट्स बनाने से पता है क्या होता है, आप छोटी छोटी प्लेट्स बनाओगे ऊपर की तो ऊपर जाते जाते ना आपकी प्लेट्स जो है वो ऑटोमेटिक चौड़ी हो जाती है। क्योंकि देखो यार इतना परफेक्ट हर कोई नहीं होता है कि वो मतलब जो साड़ी को पूरे सीक्वेंस में, प्लेट्स को सीक्वेंस में करे। अगर मैं किसी और स्टाइल से करूँ तो हाँ मेरी साड़ी जो है वो सीक्वेंस में हो सकती है, बट क्या होता है ना कि हमारी प्लेट्स खिंचती है तो वो ऑटोमेटिक चौड़ी हो जाती है, हर किसी के साथ ये सीन होता है, ठीक है। तो मैं अब हाथ पे डाल के अपनी प्लेट्स को आज अरेंज करूँगी, क्योंकि यार क्या है ना साड़ी देखो आप लोग देखोगे इसका पल्लू बहुत ज़्यादा खड़ा खड़ा है, वैसे ये प्योर सिल्क है, बट आप लोग फिर भी देखो क्योंकि जो पल्लू की कढ़ाई है ना वो बहुत ज़्यादा चौड़ी चौड़ी है। उसके बाद मैंने उसे अपने शोल्डर पे डाल के मैं अपने प्लेट्स को अच्छे से अरेंज करूँगी। काफ़ी साड़ी के साथ मैं ऐसे करती हूँ कि भाई मैं ऐसे ही प्लेट्स आगे डाल के अरेंज कर लेती हूँ, ठीक है। सो गाइस देखो अभी आप लोग आगे डाल के फ़ायदा हो जाता है कि हाँ अभी प्लेट्स जैसे कि तैसी ही है। थोड़ा सा लैंग्वेज में यार मत जाना, मैं मतलब अच्छी बोलती बोलती थोड़ी अपने वाली लैंग्वेज पे आ जाती हूँ, ठीक है। सो उसके बाद अभी मैं प्लेट्स मैंने डाल ली है, बट ये प्लेट सेट नहीं है, अभी इन प्लेट्स को सेट करना पड़ेगा। वही सेम प्रोसेस हर वीडियो वाला। यार आप लोग एक ही चीज़ देख के बोर नहीं हो रहे हो क्या कि साड़ी ड्रेपिंग दिखा रही है, साड़ी ड्रेपिंग, यार कुछ और बताओ, कुछ इंटरेस्टिंग सी डिमांड लाओ अपनी कि दीदी ये बताओ, दीदी वो बताओ। यार मैं भी सोच रही थी आज मैं बैठी बैठी कि यार मैं साड़ी दिखाती रहूँगी बस अपने चैनल पे, यार प्लीज़ कुछ इंटरेस्टिंग सा बताओ गाइस, ठीक है। सो गाइस देखो अभी मतलब पूरा साड़ी को मैंने अपनी प्लेट्स को मैं मतलब अटैच कर करके थोड़ा सा मैं खींचती रहूँगी, जिससे मेरा पल्लू जो है वो काफ़ी पीछे तक हो जाएगा और थोड़ा सा ये है कि वो अगली भी नहीं लगेगा, क्योंकि जब हम पल्लू को खींचते हैं ना तो वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि एक पूरा प्रॉपर फिटिंग आता है आपके फिगर पे। तो इस चीज़ का आपको काफ़ी ध्यान रखना है। अभी आप लोग देखो कि मैं अपने पल्लू को जितना हो सकता था उतना खींच लिया था, ज़्यादा मत खींचना वरना आपकी साड़ी जो है पीछे से मुड़ जाएगी।
और अभी आप लोग देखो मेरा पल्लू कितने अच्छे से अरेंज हुआ है। अभी मैं इसे सेफ्टी पिन की हेल्प से टक करूँगी। यार पीछे से पल्लू साड़ी बहुत ज़्यादा खड़ी है तो इसलिए पीछे से पल्लू ऐसा ही है, ठीक है। तो उसके बाद मैं अभी सेफ्टी पिन की हेल्प से अच्छे से टक इन करूँगी अपने पल्लू को। सेफ्टी पिन ने तो सच्ची में मैं सेफ्टी पिन लगाना छोड़ दूँगी अपनी साड़ी में, इतना सर दर्द हो रहा मेरा, ठीक है। सो गाइस अभी आप लोग देखो कि मेरी साड़ी जो है वो प्रॉपर रेडी हो गई है। बाय the way आप लोग बताना कि मैं कैसी लग रही हूँ और यार आप लोगों को मेरी वीडियोस कैसी लगती है, ठीक है। I know कि मतलब थोड़ा सा यार देखो हो जाती है गड़बड़, हर किसी से होती है। बाय the way यार मैं इतनी भी बुरी मतलब इतनी भी बुरी नहीं हूँ, मैं बहुत अच्छी हूँ। और अगर किसी को मेरी साड़ी चाहिए तो बिल्कुल यार ले लो, जिसका जितनी साड़ी लेने का मन हो, क्योंकि साड़ी मेरे पास भाई बहुत सारी है, शादी वगैरह में मिलती है साड़ी, बट रेडी नहीं करवाते हम लोग, ठीक है, क्योंकि मैं इतनी ज़्यादा नहीं पहनती हूँ। तो अगर किसी को चाहिए तो बिल्कुल मेरे पास कमेंट से बताए और आके मेरे घर से साड़ी ले जाए, किसी के लिए बिल्कुल भी मना नहीं है, ठीक है। सो गाइज़ आप लोग बताना कि मैं कमेंट्स पे कैसी लग रही हूँ और बाय the way मेरी साड़ी कैसी लग रही है और आपको मेरा ये लुक कैसा लग रहा है। बहुत सिंपल सा लुक है, मैं ज़्यादा इयरिंग्स वगैरह बैंगल्स वगैरह कुछ नहीं है। और अभी मैंने रखा है सर पे पल्लू और ये बन गई हूँ मैं संस्कारी बहू। सो, देख लो आप लोग कि सर पे पल्लू रखने के बाद ना यार एक अलग सा ही लुक आता है। तो गाइज़ चलो मिलती हूँ नई वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही, बाय बाय।